नमस्कार दोस्तों, बहुत सारे पेशेंट्स हमसे आके पूछते हैं, मैम एंडोमेट्रियल थिकनेस कितनी होनी चाहिए प्रेगनेंसी के लिए, या जब हम फॉलिकुलर कराते हैं कई बार डाउट्स रखते हैं कि मैम लाइनिंग कम है क्या, क्या इससे बेबी होगा, या लाइनिंग ज़्यादा तो नहीं है, या कितनी होनी चाहिए। तो आज की ये वीडियो जो है हमने इसीलिए बनाई है कि आपको कुछ अंदाज़ा रहे कि आपकी एंडोमेट्रियल थिकनेस नॉर्मली कितनी होनी चाहिए और आप कितनी थिकनेस पे कंसीव कर सकते हैं। एंडोमेट्रियल थिकनेस कभी भी स्टेगनेंट नहीं रहती। स्टेगनेंट नहीं रहती तो मेरा मतलब है कि पीरियड के सेकेंड या थर्ड डे पे जब फीमेल ब्लीड करती है, यानी जब मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग हो रही होती है, तब वो endometrium शेड कर जाती है। उस समय पर आपकी endometrium 3 टू 4 mm के अप्रॉक्सीमेटली रहती है। जैसे जैसे पीरियड के डेज बढ़ते हैं, यानी आपके साइकिल डेज बढ़ते हैं और आप पीरियड के एट टेंथ डे तक अराउंड आते हैं, तब तक वो endometrium ग्रो करके अप्रॉक्स 5 टू 6 और 7 mm तक पहुंचती है। उसके बाद वो और डेवलप करती है। पीरियड के फोर्टीन फिफ्टीन डे तक it should be at least 6.5 plus and it may go up to at least 10 और 11 mm तक। तो अगर आपकी endometrium पीरियड के 10वें दिन पे 5 mm है और 4 mm है, देन इट्स ओके. जब वो उसके आगे वो ग्रो कर रही है देन ऑल्सो इट्स ओके. अगर वो पीरियड के 15वें दिन पर 6.5 से ज़्यादा है देन ऑल्सो इट्स फाइन. 20वें 22वें दिन तक वो 10 mm क्रॉस कर जाती है देन ऑल्सो इट्स फाइन. और वो जब आपको पीरियड्स आते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली 12 mm तक रहती है। अगर एक हेल्दी एंडोमेट्रियल थिकनेस की बात करें तो 7.5 endometrium टू 9 mm endometrium आपके पीरियड के 15वें दिन पर है तो वो काफ़ी अच्छी मानी जाती है और उसमें कंसीविंग के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। अगर किसी के endometrium 15वां दिन पर 14 mm, 15 mm है तो इस सिचुएशन को एंडोमेट्रियल हाइपरप्लेजिया कहा जाता है, यानी कि आपकी endometrium नॉर्मल से काफ़ी ज़्यादा है। उस कंडीशन में कंसीव करने के चांसेस नहीं होते, पीरियड्स में क्लॉट्स ज़्यादा आते हैं, पेन ज़्यादा आएगा, वो सिचुएशन नॉर्मल नहीं है। अगर किसी की endometrium पीरियड के फिफ्टींथ डे पे 6.5 से नीचे है तो इन दैट सिचुएशन ऑल्सो आपको कंसीव करने के चांसेस काफ़ी कम रहते हैं और अगर कंसीव करते हैं तो बच्चे के एबॉर्शन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, उसको आपको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट देना पड़ता है ताकि वो बच्चा सर्वाइव कर सके।
अगर आप ivf के लिए जा रहे हैं और तब आप ये जानना चाहते हैं कि आपकी एंडोमेट्रियल थिकनेस कितनी होनी चाहिए, तो जो एक बेसिक रिक्वायरमेंट है before embryo transfer that is above 9 mm। तो मिनिमम 9 mm endometrium आपकी होनी ही चाहिए। 9 mm से ऊपर अप टू 14 mm जितनी बनती है उतना हेल्दी रहता है यूट्रस एम्ब्रियो को इम्प्लांट करने के लिए, तो उतना रिक्वायरमेंट बेसिक है। बहुत सारे पेशेंट्स हमारे पास आते हैं जो 5 mm, 6 mm, 7 mm पे एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करवाते हैं and it gets failed again and again. तो चांस एक बार लिया जाता है, चांस बार बार नहीं लिया जाता, क्योंकि थ्री डेज पहले मैंने पेशेंट देखी थी जिसने चार बार ivf करवाया और हर बार endometrium 5 टू 6 mm थी and every time doctor said कि एक बार ट्राई करके देख लेते हैं, कई बार हो जाता है, एक बार ट्राई करते हैं कई बार होता है, but every time it's not trial. अगर आपने एक बार कोशिश कर ली है then don't go for it again, work on your endometrium कि उसकी थिकनेस बढ़ जाए और तभी आप एम्ब्रियो ट्रांसफ़र कराएं, ऐसी मेरी सलाह है। तो आई होप कि अब आपको पता है कि thin endometrium कहाँ है, नॉर्मल endometrium कितनी है और एंडोमेट्रियल हाइपरप्लेशिया कब होता है। तो अगर इनमें कोई भी इश्यूज हैं तो ये प्रॉब्लम्स आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से प्रॉपरली रिजॉल्व होते हैं। thin endometrium में भी ट्रीटमेंट होता है, नॉर्मल endometrium है तो you can conceive normally, hyperplasia है तो आपको डीएनसी कराने की ज़रूरत नहीं है, आपको यूट्रस निकलवाने की ज़रूरत नहीं है and you can treat it with naturally naturally with Ayurveda. I hope endometrial thickness related queries अभी रिजॉल्व हो गई होंगी। इसके अलावा भी अगर कोई क्वेरीज हैं आप कमेंट बॉक्स में मैसेज ड्रॉप कीजिए, हमारा चैनल लाइक कीजिए। विल ट्राई आवर बेस्ट कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की क्वेरीज हम रिजॉल्व कर सकें। हमारे तीन सेंटर्स हैं, दिल्ली, मुंबई एंड लखनऊ। अगर कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे किसी भी सेंटर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।